तो भाई क्या हाल चाल है सबके यार, कैसे हो? तो आपके लिए जो है फिर से एक नई वीडियो लेके आया हूँ phone Max Pro M1 की। तो भाई बहुत दिनों के बाद ही फेस कैम कर रहा हूँ, तो आप बताना वीडियो कैसी बनी, अगर कोई इशू लगे तो वो भी मुझे बता देना। अभी जो है बात करने वाला है रोग फाइव you आई, जो मैंने एक आपके लिए वीडियो बनाई थी, अगर आपने नहीं देखी डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में लिंक भी दे दूँगा, उसको चेक जरूर से जरूर करना। तो वो थी guys Android eleven based ROG phone five की रोम थी, जी एस आई रोम थी, सभी फ़ोन्स के अंदर चल जानी चाहिए थी। लेकिन भाई जब मैंने उसको एक बार चेक किया था तो इसके आपको जो है फर्स्ट लुक मैंने दी थी, लेकिन अभी जब बाद में उसकी पूरी टेस्टिंग की, क्योंकि उसमें जो है सिम कार्ड भी जब सपोर्ट नहीं कर रही थी, तो मैंने उसकी पूरी जब चेकिंग की तो पता चला कि कुछ इसके अंदर जो है इशू है, इस फ़ोन के लिए नहीं बनी है, इसमें जो है इंस्टॉल ही नहीं कर सकते। पता नहीं कैसे हमारे फ़ोन के अंदर भाई इंस्टॉल होगी, वर्क भी कर रही थी लेकिन प्रॉपरली जो है वर्क नहीं कर रही थी, हीटिंग ज़्यादा थी और कुछ इशू भी थे, सिम कार्ड का इशू था और यूट्यूब पर वीडियोज़ भी चल रही थी, कुछ भी नहीं चल रहा था। तो सब कुछ इसके अंदर जो है जब मैंने ट्राई किया तो मुझे जो है कुछ इश्यू भी लगे। तो आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है उसको ट्राई भी कर सकते हो, आपको बता दूंगा मैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हो। प्रोसीजर थोड़ा सा लंबा है भाई, वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा, क्योंकि इसके अंदर आपको जो है डायरेक्ट कोई स्टेप नहीं करना है कि आप जो है डायरेक्ट कुछ करोगे और आपको जो है इंस्टॉलेशन इसकी हो जाएगी। तो इसके अंदर कुछ अलग से आपको करना पड़ेगा, तो उसके लिए आपको वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा। और इसी के साथ आपको बताऊँगा कि ये रोम हमारे फ़ोन के लिए क्यों नहीं है, कौन से डिवाइस के लिए, कैसे क्या कुछ है, तो आप जो है इस वीडियो को पूरा देखना। अब इस वीडियो को करते हैं स्टार्ट। मैं हूं सचिन, आप देख रहे हैं newtechlearners channel. चलेगा इस वीडियो को करते हैं स्टार्ट और बात करते हैं उसी रोम के बारे में। तो चलो यार गाइज फिर करते हैं स्टार्ट अपनी इसकी टॉपिक को। तो यार बिल्कुल ध्यान से भाई सुनना, क्योंकि आपको जो है बिल्कुल काम की बात बताने वाला हूँ, आपको जो है पता भी क्या पता ना हो। तो चलिए यार गाइस फिर करते हैं स्टार्ट अपना टॉपिक। तो भाई बिल्कुल ध्यान से सुनना, आपको जो है बिल्कुल अच्छी इन्फॉर्मेशन मैं देने वाला हूँ। तो क्या पता आपको पता भी नहीं हो, क्या पता आपको पहले उसके बारे में पता हो, तो आप जो है इस वीडियो को पूरे देखते रहना। अभी ये जो गाइस जी एस आई रोम आती है, ये दो टाइप की आती है। दो टाइप कौन से कौन सी है? फर्स्ट जो टाइप है वो है a only और एक टाइप है उसका AB. तो गाइस ये AB और ए क्या है, ये भाई एंड्रॉयड का जो है एक पार्ट है, आप बोल सकते हो कि दो टाइप के एंड्रॉयड डिवाइस आती है, एक है a only और एक है AB. तो हमारा जो डिवाइस है a only है। अभी इसके बारे में जो है बताता हूँ कि ये क्या जो है सिस्टम है, क्या है AB. तो इसका मेन आपको बताता हूँ, ये अपना डिपेंड करता है एंड्रॉयड का जो सिस्टम अपडेट हमारा आता है उस पर डिपेंड करता है। अभी जो है मैक्सिमम जो डिवाइस हम यूज़ कर रहे हैं, कोई भी डिवाइस यूज़ कर रहे हैं तो मैक्सिमम आपको जो है a only ही मिलेंगे। तो AB जो है उसके अंदर थोड़ा सा अलग कुछ सिस्टम है, वो आपको बताता हूँ। तो अभी जो है ए के बारे में क्या जो है, अगर जब आप किसी फ़ोन को अपडेट करते हो तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ता है, जैसे ही आप अपना फ़ोन जो है अपडेट की जो फाइल है उसको डाउनलोड करते हो तो ऑटोमेटिकली आपका जो फ़ोन है रिबूट होगा। उसके बाद आपको जो है एक ऐसा कुछ सर्कल या फिर कोई लाइन ऐसा कुछ दिखेगी, तो उसके बाद आपका जो है डिवाइस इंस्टॉल करेगा अपडेट को। उसके बाद जो है आपको नया वर्जन मिलेगा या सिक्योरिटी पैच जो भी आपको मिलना है उसके बाद मिलेगा। तो उस टाइम के लिए आपको जो है अपने फ़ोन को रखना पड़ेगा साइड में, आप उसको यूज़ नहीं कर पाओगे।
तो ये जो है गाइस सीमलेस अपडेट इसको बोलते हैं। तो ये हमारे फ़ोन में जो है नहीं है। तो सीमलेस अपडेट जो है एक ऐसी चीज़ है कि जब आप अपने फ़ोन को अपडेट कर रहे हो तो अगर आपका जो फ़ोन है वो रन कर रहा है अपडेट होते टाइम, तो आपका फ़ोन जो है सीमलेस अपडेट को जो है सपोर्ट करता है। वैसे हमारा जो फ़ोन है वो जो मैंने आपको बताया था कि इंस्टॉलेशन होगी, फ़ोन को आप यूज़ नहीं कर पाओगे, तो वो जो है सीमलेस अपडेट के अंडर में नहीं आता है। तो एक होता है सीमलेस अपडेट जिसमें आपको फ़ोन है जो, अभी बात करते हैं AB के बारे में, तो आप इसको ध्यान से सुनना। जो AB partition है वो क्या है इस AB जो Android डिवाइस है उसके अंदर आपको जो है जैसे एक ये अपना जो स्क्वायर है ये हमारी एक चिप है, तो इसके अंदर ऐसे एक डायगोनल आपको मिलेगा। तो इस साइड में ए स्लॉट है, दूसरी साइड में बी स्लॉट है। तो अभी हमारा जो डिवाइस है वो रन कर रहा है बी स्लॉट पे मान के चलो। तो उसके बाद आपको मिल जाता है एक अपडेट। तो आपका फ़ोन क्या करेगा, ए जो हमारा स्लॉट था जिसको हम यूज़ नहीं कर रहे हैं, क्योंकि हमारा डिवाइस तो चल रहा था बी स्लॉट पे, तो हम क्या करेंगे, अभी जो फ़ोन है वो क्या करेगा, जैसे ही हम डाउनलोड करेंगे अपडेट को तो वो जो है उसको अपडेट को ए स्लॉट के अंदर डाउनलोड करेगा। तो उससे क्या होगा, आप फ़ोन को यूज़ कर रहे हो और आपका जो है बी स्लॉट पे फ़ोन रन कर रहा है, लेकिन आपने जो अपडेट डाउनलोड किया वो ए स्लॉट पे डाउनलोड किया है, तो ऑटोमेटिकली वो उस पर डाउनलोड हो गया। उसके बाद आपको एक नोटिफिकेशन मिलेगा कि ए स्लॉट के अंदर जो है हमारा अपडेट जो है वो रन कर रहा है, उसकी जो है प्रोसेसिंग चल रही है। तो वो जैसे ही हो जाता है हमारा इंस्टॉल, ए स्लॉट के अंदर इंस्टॉल हुआ, बी स्लॉट पे हम थे, तो जैसे ही इंस्टॉल होगा तो आपको बोलेगा कि फ़ोन एक बार अपने फ़ोन को जो है रिबूट करो, जस्ट आपको सिंपल रिबूट करना है। उसके बाद जो फ़ोन हमारा बी स्लॉट पे रन कर रहा था वो ए स्लॉट पे चला जाएगा, क्योंकि हमारा फ़ोन जो है वो अभी अपडेट हो चुका है। और अपडेट होने के बाद जो हमारी नई जो फाइल आई है, नया ऑपरेटिंग सिस्टम जो भी आया वो ए स्लॉट पे रन हो चुका है, उसके अंदर इंस्टॉल हो चुका है। तो आप हमारा जो फ़ोन है ए स्लॉट पे रन करेगा जब तक हमारे पास नया अपडेट नहीं आता है। तो जैसे ही नया अपडेट आएगा तो अभी हमारा जो है बी स्लॉट एम पी टी है उसको यूज़ नहीं कर रहे हैं, वो अनयूजेबल है। तो अब जो है नेक्स्ट अपडेट जब आया तो वो बी स्लॉट के अंदर इंस्टॉल हुआ, तो उसके अंदर इंस्टॉल होगा, फिर आप रिबूट करोगे तो आपका फ़ोन ट्रांसफ़र हो जाएगा बी स्लॉट पे। तो ये गाइज है AB. तो गाइज ये जो रोम आई थी, जी एस I जो रोम थी रोग 5 की, ये थी AB डिवाइस के लिए। तो ये जो है हमारे फ़ोन के अंदर वैसे तो इंस्टॉल इसका होना जो है ज़रूरी नहीं था, क्योंकि इसका जो है हमारे फ़ोन के अंदर इंस्टॉल होने का कोई मतलब ही नहीं है, लेकिन फिर भी हमारे फ़ोन के अंदर इंस्टॉल हुई। मैंने इसको भाई ज़्यादा नहीं कहूँगा कि बिल्कुल 20 रोम्स पे मैंने इसको चेक किया, क्योंकि आपको अगर नहीं पता आपको बताता हूँ, जी एस I रोम को इंस्टॉल करने के लिए आपको सिर्फ सिस्टम इमेज ही मिलती है। आपको क्या करना पड़ता है, आपको रोम फ्लैश करनी पड़ेगी। आप रोम फ्लैश करोगे उसके अंदर आपको डेल्विक सिस्टम, डेटा कैश, वेंडर, ये पांच चीज़ें मिलती है। तो आप क्या करोगे, इसको रोम को इंस्टॉल करोगे, उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, आपको करना है सिर्फ सिस्टम को वाइप, और उसके बाद आपको क्या करना है, जो सिस्टम इमेज आपको मिली है उस रोम के साथ उसको जो है आपको करना पड़ेगा कंबाइन। तो जैसे आप उस सिस्टम इमेज को जो है यूज़ करोगे, उसके बाद आपका जो फ़ोन है वो चेक करेगा कि वेंडर जो है सपोर्ट कर रही है नहीं, जो जी एस I रोम आप ट्राई कर रहे हो। तो आपको जो है वेंडर का टेस्ट करना पड़ता है कि किस रोम के साथ, जी एस I रोम के साथ कौन सा वेंडर हमारा सपोर्ट करेगा। तो इसमें भाई जो है बिल्कुल ज़्यादा मुझे टाइम लगा, तो मैंने जो है भाई 10 से 15 रोम के अंदर ट्राई किया, लेकिन ये जो है भाई बिल्कुल भी रन नहीं कर रही थी। फिर मैंने इसको ट्राई किया oxygen O S open beta 8, मेरे पास रोम थी, उसके साथ मैंने ट्राई किया।
तो उसके अंदर जो है ये वर्क कर गई, रोम जो है बूट हो गई। उसके बाद मैंने आपके लिए फर्स्ट लुक इसकी बनाई, तो ये जो है उसके अंदर वर्क कर रही थी, लेकिन मैंने जब चेक किया तो ना ही उसके अंदर जो है मेरी सिम कार्ड वर्क कर रहे थे। यूट्यूब ओपन हो रही थी, लोड कर रहा था मैं उसको, जैसी वीडियो प्ले कर रहा था तो क्रैश कर रहा था, कुछ भी वीडियो कोई भी वीडियो प्ले नहीं कर पा रहा था। गेमिंग के लिए भाई ख़तरनाक थी, गेमिंग बिल्कुल ख़तरनाक उसके अंदर हो रही थी। तो अगर आप वाईफाई यूज़ करते हो और आपको सिर्फ गेमिंग करनी है, उस रोम को इंस्टॉल कर सकते हो, कोई इशू बिल्कुल भी नहीं आएगा। गेमिंग जो है बिल्कुल परफेक्ट होगी, बाईपास चार्जिंग मिलेगी, इसी के साथ स्काउट मोड मिलेगा, सारे फीचर मिलेंगे जो आपको मिलते हैं इसके अंदर। तो आपको जो है अगर गेमिंग करनी है, बिल्कुल गेमिंग ही करनी है, वाईफाई पे यूज़ कर सकते हो सेकेंडरी डिवाइस की तरह। तो आप जो है उस रोम को ट्राई कर सकते हो बिल्कुल। आपको मैं जो है डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, डाउनलोड कर देना। आगे आपको वीडियो में जो है प्रोसीजर भी बताने वाला हूँ कैसे आपको इसको जो है इंस्टॉल करना है। तो यार आपको जो है अभी पता चला कि ए और AB के अंदर क्या डिफरेंस है। तो ये जो रोम है AB डिवाइस के लिए, अगर आपको यूज़ करनी है AB डिवाइस की लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा, उसको चेक करना कि AB जो डिवाइस है उनकी लिस्ट के अंदर कौन कौन से फ़ोन आते हैं। रोग फ़ोन आता है भाई, अगर आप सोच रहे हो तो रोग फ़ोन तो आता ही है, उसके बारे में तो कोई इशू है ही नहीं, वो AB अपडेट है जो उसको सपोर्ट करता है, तो वो एक अच्छी बात है, तो उसके बारे में तो हम जो है बात नहीं करने वाले अभी। तो यार ये था इशू कि ये जो रोम है कैसे नहीं आई। तो जो डेवलपर प्रीव्यू आया था एंड्रॉयड एस का, जो एंड्रॉयड ट्वेल्व का आया था, उसके अंदर भी यही इशू आया कि वो जो है AB के लिए आई थी। तो जैसे ही एंड्रॉयड a only के लिए आती है कोई भी फाइल एंड्रॉयड ट्वेल्व की, तो आपके लिए जो है सबसे पहले वीडियो लेके आऊँगा। तो इसी बात पे यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भाई जरूर से जरूर करना। अभी यहाँ पे बात आती है, आपको पता चल गया कि रोम जो है क्यों नहीं इंस्टॉल हुई, क्या इशू था। तो अभी बात करते हैं इसकी इंस्टॉलेशन की। तो अभी जो है इंस्टॉलेशन पे बढ़ते हैं और ये देखते हैं कि कैसे आपको इसको इंस्टॉल करना है। तो आप जो है अभी इस स्टेप को पूरा देखना, क्योंकि आपको जो है इसके अंदर बिल्कुल टाइम लगने वाला है भाई, दस से पंद्रह मिनट, आधा घंटा भी लग सकता है, ज़्यादा भी टाइम लग सकता है, क्योंकि आपको जो है जो पुरानी रोम मैंने ट्राई की है उसको भी आपको यूज़ करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप जो है इसको ट्राई कर पाओगे। तो भाई आप देखना आपको लिंक कहाँ से मिलेगी, ऑक्सीजन में इसका जो ओपन बीटा कोई भी यूज़ कर सकते हो। अभी जो है बढ़ते हैं इसकी इंस्टॉलेशन की तरफ।
तो चलो फिर गाइस करते हैं रोम को इंस्टॉल। तो आपको जो है क्या करना है, सबसे पहले देखो आपका फ़ोन अभी रन कर रहा है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, ये जो विनरार ऐप आप देख रहे हो, आपको करना है इसको इंस्टॉल। आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो, ऐसे कुछ आपको मिल जाएगी रार के नाम से। तो विनरार आपको जो है इसके अंदर सर्च करना है और आपको जो है मिल जाएगी। तो इसके बाद आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया है, रोम को डाउनलोड कर लेना। जैसे ही रोम को डाउनलोड करोगे तो आप देखो तो आपको एक फ़ाइल मिलेगी, देखो यहाँ पे दिखाता हूँ आपको। तो यहाँ पे गाइस आप देखो ROG U I ROG five global two point three G B इसका साइज़ है जो आप यहाँ पे देख रहे हो रोग यू आई। तो आपको इसको डाउनलोड कर लेना। जैसे ही हो जाती है डाउनलोड, आपको क्या करना है, आपको जाना है विनरार के अंदर। तो ये हमारा यहाँ पे जो है विनरार है। तो यार चलते हैं फिर विनरार के अंदर। हमें यहाँ पे करना क्या है वो आपको बताता हूँ। जैसे इसको इंस्टॉल करोगे तो यहाँ पे डिसमिस आपको करना है। नीचे जाओगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगी रोग यू आई। इसको आपको क्या करना है, प्रेस करके रखना है। उसके बाद आपको करना है इसको एक्सट्रैक्ट ऐसे।
और उसके बाद जो प्रोसेस है वो ऐसे कुछ स्टार्ट हो जाएगी। आपको जो है इसके अंदर टाइम लगने वाला है, दस से पंद्रह मिनट भी लग सकती है, बीस मिनट भी लग सकती है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे देखो अभी सिस्टम के अंदर जो है ये जो सिस्टम की फाइल है, सिस्टम ऐप और ये सब कुछ जो है इसके अंदर एक्सट्रैक्ट हो रहा है। तो आपको क्या करना है, इसको करना है फुल एक्सट्रैक्ट। उसके बाद आपको जो है मैं एक फ़ोल्डर यहाँ पे दिखाता हूँ। तो आपको इसके अंदर जो है एक फ़ोल्डर मिलेगा एस जी एस आई के नाम से। तो आपको जो है यहाँ पे मैं साइड में स्क्रीनशॉट भी दिखा रहा हूँ। तो आपको क्या करना है, उस एस जी एस आई के अंदर से जो है सिस्टम की जो फाइल है उसको कॉपी करना है और सिस्टम की इमेज है जो उसका नाम आपको दिखाता हूँ। तो उसका जो नेम आपको मिलेगा ये मिलेगा system dot I M G, three point nine G B size होगा। एक्सट्रैक्ट होने के बाद जो आपको एस जी एस आई के फोल्डर के अंदर मिलेगी, आपको पी सी से या फिर फ़ोन से एक्सट्रैक्ट करना है। तो उसको आपको क्या करना पड़ेगा, एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे शायद जो है ये फोल्डर जैसे ही बना है, तो यहाँ पे देखो ऐसा कुछ करके आपको जो है इसके अंदर फोल्डर मिलेगी एस जी एस आई। तो यहाँ पे आपको सिस्टम के नाम से एक फ़ाइल मिलेगी, सिस्टम की जो फाइल है three point nine G B space होगा, तो उसको आपको डाउनलोड करना है। एक आपको मिलेगी फिक्स बग, तो यहाँ पे आपको दो फाइल और मिलेगी, जैसे कि आपको साइड में स्क्रीनशॉट में दिख रहा है, मैंने आपको दिखाया है। तो आपको जो है यहाँ से सिस्टम की और यहाँ से जो फाइल आपको मिलेगी उनको आपको कॉपी कर लेना। तो यहाँ पर जो आपको फिक्स बग के अंदर जो फाइल मिलेगी वो आपको दिखाता हूँ, वो फाइल कैसी होगी। यहाँ पर देखो नीचे आपको दिखा रहा हूँ, तो वो होगी ये दो फाइल, सेटिंग्स ग्लोबल और सेटिंग्स सिक्योर। तो गाइस टोटल हमारी हो चुकी है तीन फाइल। तो आपको क्या करना है, तीनों फाइल्स को यहाँ पे जो है ले आना है अपने इंटरनल स्टोरेज के अंदर, जहाँ पे भी आपको कॉपी करना है तीनों को एक साथ आप जो है एक्सट्रैक्ट करने के बाद कॉपी कर सकते हो। तो system I M G, setting secure, setting global, तीन फाइल है जिनकी हमें ज़रूरत पड़ने वाली है। और फोर्थ जो फाइल है वो आपको दिखाता हूँ। तो वो मैं गाइस एक बार चेक करता हूँ कि कहाँ पर जो है मेरी है वो, उसकी लोकेशन मुझे नहीं पता है अभी। तो वो है गाइस ऑक्सीजन ओ एस, जिसका हम यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ पे देखो अभी जो है यहाँ पे ऑक्सीजन ओ एस नहीं है, तो हमें मिल जाएगा यहाँ पे। तो गाइज़ ये है, यहाँ पे देखो one plus eight oxygen O S open beta eight, जो सेवनटीन अप्रैल की थी वीडियो, मैंने आपके लिए वीडियो बनाई थी। तो ये आपको चाहिएगा one plus eight oxygen beta eight. तो आपको क्या करना है, इसको भी आपको जो है ज़रूरत पड़ने वाली है, इसको आपको कहीं से भी जो है डाउनलोड करना पड़ेगा। तो इनको डाउनलोड कर लिया आपने। अभी आपको क्या करना है, अपने फ़ोन को रिकवरी मोड के अंदर बूट करना है। तो जैसे ही हमारा फ़ोन चला जाता है टी डब्ल्यू आर पी के अंदर, वहाँ पे आपको बताता हूँ क्या कुछ प्रोसीजर आपको करना है। तो डिवाइस यहाँ पे जो है रिस्टार्ट हो रहा है। तो भाई आपके लिए जो है ये स्पेशल वीडियो बना रहा हूँ। तो ये आप क्या करो भाई, आप जो है वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो तब तक। तो यार हम आ चुके हैं अपनी T W R P recovery के अंदर। यहाँ पे सबसे पहले क्या करेंगे, फर्स्ट स्टेप हमारा सेम होगा, डेल्विक सिस्टम डेटा और सब कुछ हम जो है वाइप कर देंगे। इंटरनल स्टोरेज को सिर्फ यहाँ पे जो है हम यूज़ नहीं करेंगे, इसको जो है हमें टिक नहीं करना है, बाकी सब कुछ हम जो है वाइप करेंगे। तो ये हो चुका है वाइप यहाँ पे। इसके बाद जाएंगे हम इंस्टॉल के अंदर और अपनी जो ऑक्सीजन ओएस थी जो हमने जो है इसके अंदर यूज़ की थी, तो उसको मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे देखो, तो मैं गाइस इसके अंदर जो है ऑक्सीजन ओएस यूज़ कर रहा हूँ। आपके डिवाइस के केस में जो है ये दूसरे फ़ोन पे भी हो सकती है अगर आप किसी दूसरे फ़ोन के अंदर इसको ट्राई कर रहे हो, क्योंकि ये जो है ग्लोबल है, सभी फ़ोन्स के अंदर वर्क करेगी, जी एस आई है। तो आपके फ़ोन में आपको चेक करना है कि कौन सी रोम को जो है ये सपोर्ट करेगी। तो अगर आप जो है दूसरी रोम चेक कर रहे हो तो आपको जो है सेम प्रोसीजर करना है। आपको क्या करना पड़ेगा, पहले रोम को इंस्टॉल करना पड़ेगा, उसके बाद चेक करना पड़ेगा सिस्टम इमेज लगा के उसके अंदर, उसके बाद आप जो है इसको यूज़ कर पाओगे। ये हमारी वन प्लस एट है जिसको मैं यूज़ करने वाला हूँ अपने केस के अंदर, जस्ट जो हमारा है Asus Zenfone Max Pro M one. तो यहाँ पे मैं इंस्टॉल कर रहा हूँ डायरेक्टली जो रोम हम इंस्टॉल करते हैं वन प्लस एट की जो ऑक्सीजन ओ एस है, तो इसको मैं इंस्टॉल कर रहा हूँ। तो थोड़ा सा इसका वेट करते हैं जब तक ये रोम इंस्टॉल होती है। तो गाइज़ अभी तक हमारा जो प्रोसीजर है वो बिल्कुल सिंपल है। हमने क्या किया है, सिर्फ एक रोम को इंस्टॉल किया है। आपको भाई ऐसे दो तीन रोम्स भी इंस्टॉल करनी पड़ सकती है अगर आपकी रोम जो है एक बार में बूट नहीं होती है, तो आपको अलग अलग से ट्राई करनी पड़ेगी। मैंने जो है यहाँ पे पंद्रह बार ट्राई किया था, उसके बाद मेरी इसके अंदर बूट हुई थी। तो भाई ऐसा नहीं है कि अगर आपको ट्राई करना है तो यार आपको जो है थोड़ा सा तो करना ही पड़ेगा। अगर आपको जो है जी एस आई की नॉलेज है तो आप शायद फर्स्ट टाइम में भी कर दो इसको। तो यहाँ पे हमारी जो सिस्टम इमेज है वो हो चुकी है यहाँ पे इंस्टॉल। तो देखते हैं इसको थोड़ा सा और टाइम इसके अंदर लगेगा। तो गाइज़ आपको जो है जी एस आई के अंदर ऐसा ही कुछ करना पड़ता है। तो आई होप आपको जो है वीडियो के अंदर समझ में आ रहा है कि कैसे आपको करना है। तो यार कोई भी डिवाइस आप यूज़ कर रहे हो, ए बी डिवाइस अगर आपके पास है तो उसके अंदर आप जो है इसको इंस्टॉल कर पाओगे परफेक्टली। ROG Phone 5 की जो रोम है जी एस आई उसको इंस्टॉल कर पाओगे। अभी जो है थोड़ा सा इसका वेट करते हैं। और यहाँ पे गाइज़ अभी हमारी चल रही है वेंडर की इंस्टॉलेशन। तो देखो आप जैसे ही ये इंस्टॉल हो जाता है वेंडर, उसके बाद हम जो है देखेंगे नेक्स्ट हमें क्या स्टेप करना है। तो यार भाई गेमिंग चैनल को भी यार सब्सक्राइब करो ना, अगर आपके पास दस सेकंड है ना तो इस वीडियो को देखने के बाद या फिर अभी जो है आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, ये बटन में भी लिंक दिया है, वहाँ से यार गेमिंग चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करो, आपके सपोर्ट के वहाँ पर ज़रूरत है। तो यहाँ पे वन प्लस एट थी जो रोम हमारी इंस्टॉल हो चुकी है। यहाँ पे मैंने डेल्विक जो वाई डेल्विक कैच है उसको वाइप किया। अभी क्या करना है देखो, फिर से हमें जाना है इंस्टॉल पे, या फिर आप क्या कर सकते हो रिबूट कर सकते हो सिस्टम को। आपको पता ही है ऑक्सीजन ओएस के अंदर ये इशू आ ही जाता है नो ऑपरेटिंग सिस्टम का। तो आपको करना है बूट सिंपली। उसके बाद देखो आपका डिवाइस जो है ऑक्सीजन ओएस जो वन प्लस ओ एस जो आपने इंस्टॉल किया है उसके अंदर आपका फ़ोन बूट होने वाला है। तो आपको एक बार दिखाता हूँ। तो यार यहाँ पे देखो भाई, अगर आप कोई रोम यूज़ कर रहे हो पहले तो आप जो है उस पर भी ट्राई कर सकते हो। यहाँ पे मैंने जो है पहले वाइप किया था, उसके बाद इसको रोम को इंस्टॉल किया है। तो अगर आप कोई रोम यूज़ कर रहे हो तो उसमें डायरेक्ट भी आप जो है सिस्टम इमेज को यूज़ कर सकते हो। तो अभी ये जो है वन प्लस ओ एस है, जो हमारा ऑक्सीजन ओ एस है, ये हमारा बूटिंग यहाँ पे चल रही है, प्रोसीजर आप देख रहे हो। तो मैं यार थोड़ा सा इसको जो है एक बार सेटअप करता हूँ, थोड़ा सा और सेटअप इसके अंदर जो भी करना है। जैसे इसके अंदर कोई ऑप्शन आता है तो उसके बाद मैं जो है रिबूट करूँगा अगेन इसको टी डब्ल्यू आर पी के अंदर। तो आई होप आपको समझ में आ रहा है भाई, अगर नहीं समझ में आ रहा है तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करो, वहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन सब कुछ मैं दे दूँगा। तो आपको लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। इसी के साथ आप कमेंट सेक्शन में का भी यूज़ कर सकते हो, वहाँ पर आप जो है कमेंट करोगे तो मैं जो है हंड्रेड परसेंट आपका रिप्लाई करूँगा अगर आपका क्वेश्चन जेन्युइन है। तो यार कुछ भी अगर आपको इशू आता है तो आप जो है वो भी पूछ सकते हो।
तो यार ये हो गया हमारा ऑक्सीजन ओएस बूट। तो हम जो है अभी क्या करने वाले हैं, देखो रीस्टार्ट मैं करता हूँ और वॉल्यूम डाउन बटन है जो मेरा रिकवरी के लिए, जो मैं टी डब्ल्यू आर पी अभी यूज़ कर रहा हूँ। कोई भी रिकवरी आप, आपके पास है जो टी डब्ल्यू आर पी आपके पास, या फिर आपके पास ऑरेंज फॉक्स रिकवरी है, स्काई हग रिकवरी है, या फिर आपके फ़ोन के लिए कोई स्पेशल जो रिकवरी है, कस्टम रिकवरी, उसको भी यूज़ कर सकते हो, जैसे सी डब्ल्यू एम है। तो कोई भी रिकवरी आपके पास है, आपको सिंपली क्या करना है, अपनी रिकवरी के अंदर जाना है। यहाँ पे डिवाइस जो है रिस्टार्ट हो रहा है, तो मैं थोड़ा सा वेट करता हूँ। तो मैं जो है अपना वॉल्यूम डाउन बटन प्रेस करूँगा सिंपली, और उसके बाद जो है सिर्फ वेट करना है। मेरा जो डिवाइस है ऑटोमेटिकली जो है आपको पता है टी डब्ल्यू आर रिकवरी है जो उसके अंदर बूट होगा। तो उसके बाद आपको जो है नेक्स्ट प्रोसीजर दिखाता हूँ क्या कुछ आपको आगे करना है। तो यहाँ पे आ चुके हैं इस रिकवरी के अंदर। यहाँ पे देखो अभी क्या करना है, आपको सिंपली इंस्टॉल पे क्लिक करना है, बाकी कुछ भी नहीं करना। आपको जाना है उन फाइल्स पे जो आपने कॉपी की थी, यहाँ पे मैंने आपको दिखाई थी। तो एक बार देखो आपको ऐसे नहीं मिलेंगी, तो आपको क्या करना पड़ेगा, इंस्टॉल इमेज पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको नीचे मिलेगी first file system dot I M G जो फाइल थी, यहाँ पे देख रहे हो, तो आपको मिल जाएगी सिस्टम डॉट I am जी। आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद सिस्टम को आपको सेलेक्ट करना है। तो यार आप जो है इसको प्रोसीजर को बिल्कुल जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे करना, सिस्टम पे सेलेक्ट करना और आपको स्वाइप करना है। ऐसा कुछ आपको दिखेगा, कैलकुलेटिंग रिस्टोर डिटेल्स और ऐसा कुछ। उसके बाद आपको जो है नीचे कुछ ये लाइन जो आपको प्रोग्रेस बार दिख रहा है ये आपको दिखेगा, बाकी कोई आपको जो है इसके अंदर नहीं मिलेगा। इमेज फ्लैश का एक ऑप्शन आएगा, तो आपको ये इसके अंदर मिलने वाला है। उसके बाद जो है आपकी इंस्टॉलेशन आपकी जो है सक्सेसफुल हो जाएगी। थोड़ा सा वेट आपको करना है। तो यार जैसे ही हो जाती है आपको क्या करना है, सिंपली आपको दिखाता हूँ आगे देखो। तो इसको करते थोड़ा सा वेट इसका। यार चैनल को सब्सक्राइब आपने कर ही दिया होगा, दोबारा फिर से मैं कह रहा हूँ भाई। तो यहाँ पे हो चुकी है। इसके बाद आपको क्या करना है, इमेज फ्लैश कंप्लीटेड। इसके बाद आपको रिबूट पे क्लिक करना है। तो अभी क्या होगा देखना आप, जैसे डिवाइस आपके सामने लाइव रिबूट कर रहा हूँ तो इसके अंदर जो है कोई भी मैं ऐसा नहीं है कि आपको जो है मिसगाइड करूँगा या फिर ऐसा कुछ। तो मैंने जैसे भी इसको इंस्टॉल किया था वही आपको दिखा रहा हूँ, बिल्कुल परफेक्टली जो है ये इंस्टॉल हो गई थी। अभी जो है देखो आसूस का लोगो आया और उसके बाद गाइस देखो कई बार आपको जो है इसके अंदर जो सेम रोम आपकी वो भी बूट हो सकती है, क्या पता आपकी ये इमेज है जो इंस्टॉल भी ना हो, तो आपको दूसरी जो रोम है उसको ट्राई करना पड़ेगा। अब यहाँ पे जैसे ही आसूस का लोगो आया तो उसके बाद देखना आप, फिर ये जो है मुझे पता है कि ये जो है इसके अंदर बूट हो चुकी है, क्योंकि मैंने इसके अंदर पहले भी इसको बूट किया था। तो आपको जो है दूसरी रोम के अंदर भी ट्राई करना पड़ सकता है। अभी जो है आसूस का लोगो थोड़ा सा आपने देखा, इसके बाद देखो रिपब्लिक ऑफ गेमर्स, तो भाई ये आ चुका है रोग फाइव का जो एनिमेशन और सब कुछ आपने देखा। तो अभी इसके अंदर आपको एक और इशू आने वाला है, ऐसा मत सोचो कि आप बस सीख गए सब कुछ, भाई वीडियो को पूरे देखते रहो। आपको स्टार्टिंग में इसीलिए मैंने बोला था, जो आपको वीडियो के स्टार्टिंग में एक नोटिस आया था वो इसीलिए बोला था कि अगर आपके पास पंद्रह से बीस मिनट का टाइम है तभी इस वीडियो को देखना, क्योंकि आपको जो है इसके अंदर तभी कुछ पता लगेगा, ऐसे आप जो है इसको यूज़ नहीं कर पाओगे। अभी मैं गारंटी देता हूँ भाई, अगर यहाँ से आप स्किप करोगे वीडियो को तो इस रोम को यूज़ नहीं कर पाओगे, क्योंकि इसके अंदर आपको जो है आगे कुछ ऐसे स्टेप बताऊँगा जो आपको करने पड़ेंगे। यहाँ पे देखो अभी जो है आपको इसके अंदर ये कुछ दिखा है, देखो यहाँ पे कुछ भी नहीं आया भाई, बिल्कुल ब्लैक हो चुकी है स्क्रीन। तो यहाँ पे देखो अभी आपको दिखाता हूँ थोड़ा सा मैं। तो यार देखो गाइज़ आपको जो है थोड़ा सा टाइम आपको लगता है, तो आपको कुछ ऐसा इसके अंदर नोटिफिकेशन आएगा, साइन इन नहीं है। तो आपको इस फ़ोन को यूज़ करने के लिए आपको जो है क्या करना पड़ेगा, आपको साइन इन करना पड़ेगा ओनर की तरह। तो ये इसके अंदर आपको मिला, यहाँ पे जो है जैसे मैं इसको कर रहा हूँ अनलॉक, तो ऐसे आपकी जो है ब्लैक स्क्रीन आएगी, बाकी कुछ भी नहीं आएगा। तो उसके बाद फिर से जो है लॉक हो जाएगा डिवाइस। तो आपको ये कुछ मिल सकता है। यहाँ पे जो क्विक टाइल्स है वो आप देखो, यहाँ पे इसको जो है एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं इससे आगे, तो ये जो है क्विक टाइल्स इसके अंदर आपको मिल जाती है। तो यहाँ पे हमारी जो रोम है हो चुकी है बूट, लेकिन इसके अंदर आप जो है लॉगिन नहीं कर पाओगे। उसके लिए क्या करना है, अभी यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो है अभी देख रहे हो, यहाँ पे आपको फिर से रिस्टार्ट करना है, रिकवरी के अंदर फिर से जाना है अपनी कस्टम रिकवरी के अंदर। तो मैं जाता हूँ एक बार। तो यार मैं गाइज अपनी T W R P recovery के अंदर वापस। तो अभी आपको एक और बात बताता हूँ, जो मैंने यहाँ पे इंस्टॉल इमेज की थी, आप देखो मैंने यहाँ पे कुछ ऐसे की थी, यहाँ पे सिस्टम इमेज को मैंने सेलेक्ट किया और यहाँ पे ऐसे कुछ करके मैंने कर दिया था। तो आपके केस में एक और बात आपको बताता हूँ, आपको जो है वाइप पे जाके सिस्टम को वाइप भी करना पड़ सकता है। मैंने वाइप नहीं किया। तो आपके केस में अगर आपकी जो रोम है बूट नहीं होती है तो आप एक बार जो है सिस्टम को वाइप भी जो है करके देख सकते हो। आपका सिस्टम जैसे आप वाइप करोगे तो जो पुराना सिस्टम इमेज थी वो आपकी डिलीट हो जाएगी और ये जो रोम है वो आपकी रह जाएगी, या फिर आप डायरेक्ट भी कर सकते हो। तो दो ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। अभी आप देखो जो हमारा साइन इन का इशू आया था वो आपको क्या करना है, एडवांस के अंदर जाना है, आपको मिल जाता है फाइल मैनेजर। तो आपको क्या करना है, फाइल मैनेजर के अंदर आना है। यहाँ पे आप देखो एस डी कार्ड है हमारा, तो इसके अंदर हमें जो है यहाँ पे दो फाइल्स हमने जो स्टार्टिंग में मैंने आपसे कॉपी करवाई थी, सेटिंग्स ग्लोबल और सेटिंग्स एक्स एम एल जो सिक्योर थी, तो ये दो फाइल करवाई थी। अभी सेलेक्ट करते हैं ग्लोबल को, कॉपी करेंगे। आपको क्या करना है, यहाँ पे जो एस डी कार्ड था यहाँ पे था, तो आपको यहाँ पे डेटा का एक फोल्डर मिलेगा, यहाँ पे देख रहे हो डेटा का एक फोल्डर मिलेगा। इसके अंदर आपको क्या करना है, नीचे आपको मिलेगा इसके अंदर देखो यूज़र का ऑप्शन, यहाँ पे आपको क्या करना है, इसके अंदर जीरो का एक फोल्डर है, ओके करेंगे, स्वाइप करेंगे, हो चुकी है कॉपी। इसके बाद बैक जाएंगे, इसके बाद नीचे वाली फाइल को लेंगे, सेटिंग सिक्योर, कॉपी करेंगे। यहाँ पे देखो वही फोल्डर है डेटा के अंदर यूज़र का जीरो का, तो ऑटोमेटिकली वही होगा, ओके कर देंगे और कॉपी हो चुकी है। तो दो फाइल हमें कॉपी करने हैं कहाँ पे, जो मैंने आपको फोल्डर दिखाया सेटिंग ग्लोबल और सेटिंग सिक्योर, दोनों फाइल आपको क्या करना है, आपको कॉपी करनी है। वो देखो यहाँ पे, तो ये हमारे एक्सटर्नल एस डी कार्ड है, इसके बाद ये एस डी कार्ड है हमारे जो फ़ोन की इंटरनल स्टोरेज है, और ये हमारा डेटा है जिसको हम डेल्विक सिस्टम डेटा कैच करते हैं जो, तो ये डेटा वही है। इसके बाद यहाँ पे नीचे आपको कुछ और मिल जाती है सिस्टम की फाइल और सब कुछ। तो आपको क्या करना है, डेटा के अंदर जाना है, उसके बाद यहाँ पे यूज़र का एक ऑप्शन आपको मिलेगा, यूज़र के अंदर जीरो के अंदर आपको जो है यहाँ पे दोनों फाइल्स को कॉपी करना है, जैसा कि अभी ये है इसके अंदर सेटिंग ग्लोबल और एक्स एम एल। उसके बाद क्या करना है, देखो रिबूट करेंगे सिस्टम को, और हमारी जो रोम है वो हो जाएगी बिल्कुल परफेक्टली बूट। जो इशू वो आया था वो हमें जो है अब के बाद नहीं मिलेगा। तो आप देखना, आपको जो है यहाँ पे एक्सपीरियंस भी दिखाऊंगा इसका जैसे ही इंस्टॉल हो जाती है। तो अभी जो है मतलब कि इंस्टॉलेशन तो हो ही चुकी है। तो आपको जो है यहाँ पे दिखाता हूँ, बिल्कुल परफेक्टली बूट होगी, कोई इशू आपको बिल्कुल भी नहीं आएगा। लाइव आपके सामने दिखा रहा हूँ। तो भाई I hope आपको जो है बिल्कुल ख़तरनाक या फिर अच्छे वाली बोल सकते हो या फिर यूज़फुल बोल सकते हो, कुछ भी बोलो, आपको इन्फॉर्मेशन तो ज़रूर मिली होगी, कुछ तो इन्फॉर्मेशन मिली होगी। अगर आपको टेन परसेंट या ट्वेंटी परसेंट भी मिली है या फिर ज़्यादा ही आपको मिली है, तो इसी बात पे यार चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर करना, क्योंकि आपके लिए वीडियो बनाता हूँ। तो भाई आपसे सिर्फ जो है सब्सक्राइब और लाइक मांगता हूँ। कमेंट आप जब करते हो जब आपको कोई इशू आता है या फिर नाइस वीडियो जो भी आपको करना है तो वो आप उस टाइम पे करते हो, लेकिन आपसे जो है बस मैं लाइक और सब्सक्राइब के लिए बोल रहा हूँ, तो वो तो यार ज़रूर से ज़रूर कर देना। यहाँ पे देखो, तो यहाँ पे जो है अभी हो चुकी है रोम बूट। तो भाई देखो अभी जो है मुझे क्या करना पड़ेगा इसके अंदर, तो गाइस मुझे जो है इसके अंदर सिस्टम की जो फाइल है उसको मुझे जो है डिलीट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो है अभी भी सेम इशू है। तो गाइस मुझे जो है इसके अंदर अभी फिर से जाना पड़ेगा और उसके बाद मुझे जो है इसके अंदर करनी पड़ेगी सिस्टम इमेज को वाइप सबसे पहले, उसके बाद फिर से मुझे यही प्रोसीजर करना पड़ेगा। तो भाई इससे जो है वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो यार मैं आपको डायरेक्टली बताता हूँ, अभी ये इशू आपका जो है यहाँ पे जो आपको ऐसी स्क्रीन ये मिल रही है, तो इसका इशू वही है, सेटअप विजार्ड जो है इसके अंदर वो वर्क नहीं कर रहा है। सेटअप विजार्ड का इसी के अंदर जो है इशू है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, पहले सिस्टम इमेज को आपको वाइप करना है, उसके बाद जो है वर्क करेगी। तो आपको जो है ऐसा कुछ करना पड़ेगा। तो यार I hope आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। तो इस जो प्रोसीजर है इससे आप जो है इसको इंस्टॉल कर पाओगे। और भाई अगर कोई ये बोले ना कि ये प्रोसीजर गलत है, ऐसे नहीं होगी, तो भाई बिल्कुल आप जो है अनसब्सक्राइब भी कर सकते हो, वीडियो को डिसलाइक भी कर सकते हो, जो भी आपको करना है। तो ये जब जो है मैं भाई आपको दिखा नहीं सकता इसको, अगेन आपको जो है ज़्यादा कुछ लंबी वीडियो हो जाएगी। तो उसके बाद मुझे इसको करना पड़ेगा। आपको पता ही है मैंने इसको जो है बूट भी किया है, इसकी वीडियो भी बनाई है, आई बटन में और डिस्क्रिप्शन में आपको वीडियो भी दी है, उसको भी आप चेक कर सकते हो। फर्स्ट लुक की वीडियो बनाई थी, सेम यही प्रोसीजर मैंने ट्राई किया था, तो आप भी कर सकते हो इसको ऐसे बूट। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी है। वीडियो को अगर आपने लाइक नहीं किया तो लाइक कर सकते हो, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब भी कर सकते हो। मैं आपसे मिलूंगा ऐसी कोई नई वीडियो के साथ।